Students, in today's class we are going to learn 5th standard Hindi lesson number 14. Okay, 14. तो 14 अ में हमने देखा था हम अलग रूप एक, तो वो हमने देख लिया था। सो, वो वीडियो अगर आपने नहीं देखा होगा तो इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, तो वहाँ से आप देख लेना। डिस्क्रिप्शन बॉक्स कहाँ पे होता है? जहाँ पे टाइटल लिखा होता है वहाँ पे एक वी शेप में इस तरीके से होता है, उस पर आप क्लिक करोगे तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स वहाँ पे आपको मिल जाएगा। अब देखिए हम देखते हैं ये ब में, ब में क्या है, छुक छुक गाड़ी। छुक छुक गाड़ी है। इसमें हम क्या देखेंगे, इसमें आपको देखने को मिलेगा हिंदी में जो महीनों के नाम होते हैं, मतलब मंथ्स नेम, ओके। और क्या मिलेगा आपको यहाँ पे, मंथ्स नेम देखने को मिलेगा और दिशाओं के नाम मतलब डायरेक्शन, उसका नाम हिंदी में देखने को देखने को मिलेगा। और एक से लेके पच्चीस तक हिंदी में आपको गिनती भी, जो वन टू थ्री आप बोलते हो काउंटिंग, वो आपको हिंदी में मिलेगा। एक दो तीन चार पाँच एक ऐसे हिंदी में लिखा जाता है, वो भी आपको इसमें मिल जाएगा। तो ये चैप्टर बहुत ही इंटरेस्टिंग है, ठीक है, ध्यान से देखना थोड़ा सा, और बहुत ही मज़ेदार भी है। सो, इस लेसन का नाम क्या है, छुक छुक गाड़ी। चलो देखते हैं क्या लिखा हुआ है, पहले एक एक वर्ड अच्छे से पढ़ेंगे। रविवार का दिन था, पाठशाला में छुट्टी थी, आसपास के बच्चे इकट्ठे हो गए। वर्ष उनमें सबसे बड़ा था। उसने कहा, चलो छुक छुक गाड़ी खेलते हैं। तो यहाँ पे क्या बोला गया, तो रविवार का दिन था, मतलब संडे का दिन था, और पाठशाला मतलब स्कूल में छुट्टी थी। रविवार के दिन में पता है संडे को छुट्टी होती है। सो आसपास के सभी बच्चे इकट्ठे हो गए। और वर्ष, वर्ष में पता होता है ना, बारह महीने में एक साल होता है, वही यहाँ पे एक लड़के के द्वारा इसे दिखाया गया है कि वर्ष मतलब वर्ष तो हमें पता है बारह महीने में, बारह महीने मिला के एक साल होते हैं, उसी को बोला जाता है एक वर्ष, एक ईयर, वन ईयर, एक साल, उसी को बोला जाता है वर्ष। ईयर को ही क्या बोलते हैं, वर्ष। तो यहाँ पे उसे एक लड़के के जैसा दिखाई दिया है, मतलब कि यहाँ पे आपको ना लड़कों के थ्रू, बच्चों के थ्रू आपको आपको क्या दिखाया जाएगा इसमें, पूरा बारह महीनों के नाम और क्या हिंदी में, और क्या यहाँ पे आपको दिखाया जाएगा सारे डायरेक्शन के नाम, लेकिन क्या है बच्चों के फॉर्म में, बच्चों के रूप में आपको दिखाया दिखाया जाएगा, ताकि आपको थोड़ा इंटरेस्ट इंटरेस्ट आए इसमें, इंटरेस्टिंग लगे ये लेसन, ठीक है। तो वर्ष ने क्या कहा, उसने कहा चलो छुक छुक गाड़ी खेलते हैं। सभी बच्चे उछल पड़े। वर्ष ने कहा पहले मैं हाजिरी लूँगा। बोलता है पहले मैं हाजिरी लूँगा। सब मतलब प्रेजेंटी होता है ना स्कूल में, कैसे प्रेजेंटी लगता है वैसे। सभी एक दो तीन बोलो, तो सभी क्या बोलो, एक दो तीन। हाजिरी में एक से चौबीस तक उपस्थित थे, मतलब एक से लेके चौबीस तक यहाँ पे प्रेजेंट थे। वर्ष बोला मेरा क्रमांक पच्चीस हुआ। तो यहाँ पे क्या बोला वो, सब लोग मिला के चौबीस बच्चे हुए और मुझे तो लेके पच्चीस लोग हुए।
अब मैं सबको संख्या के अनुसार नाम दूंगा। सबको एक एक मतलब संख्या के अनुसार सबको क्या दूंगा, नाम दूंगा। पच्चीस है तो सबको एक एक पच्चीसों को एक एक नाम मिलेगा। क्या नाम मिलेगा वो देखते हैं। सभी एक पंक्ति, सभी एक पंक्ति में खड़े हो जाओ। उसने निम्न प्रकार से नाम दिए और नीचे दिया गया है उसको बोलते हैं निम्न। जो नीचे नाम दिए गए उसने सबको क्या दिया, नाम दिया। एक, एक जो नंबर था उसको, जैसे यहाँ पे सब लोग लाइन में खड़े थे ना, तो यहाँ पे उसने सपोज़ की एक वाला जो है उसको क्या नाम दिया, चैत्र। फिर आठवां नंबर जो था उसको दिया आ, क्या, देखते हैं यहाँ पे, एक को दिया चैत्र, ठीक है, चैत्र। ये देखो ये सब मंथ के नाम है। एक को क्या नाम मिला, चैत्र। आठ को क्या मिला, कार्तिक, जो आठवें नंबर पे लड़का था। पाँचवें नंबर पे जो था उसको क्या मिला, श्रावण नाम, ठीक है। जो दूसरे नंबर पे था उसको मिला वैशाख। सातवें नंबर पे जो था सात, अश्विन। तो यहाँ पे ध्यान से देखो, एक चैत्र, आठ कार्तिक, पाँच श्रावण, दो वैशाख, सात आश्विन, चार आषाढ़, अठारह आग्नेय, छः भाद्रपद, दस पौष, पंद्रह नैऋत्य, इक्कीस पश्चिम, बाईस उत्तर, तेईस दक्षिण, सत्रह वायव्य, नौ अग्रहायण, बारह फाल्गुन, तीन ज्येष्ठ, सोलह ईशान्य, चौदह आकाश, ग्यारह माघ, तेरह इंद्रधनुष, उन्नीस बादल, चौबीस धरती, बीस पूर्व। इसमें इसने किसके किसके नाम लिए, बारह महीने के नाम Hindi में, ठीक है, ट्वेल्व मंथ के नाम लिए Hindi में, और दिशाओं के नाम लिए इसने, दिशाओं के नाम इसने बताया। देखिए जो Hindi में पहला मंथ आता है ना उसको क्या बोला जाता है, चैत्र, ठीक है, क्या बोला जाता है, चैत्र। और आठ, आठवां महीना होता है कार्तिक, लेकिन दूसरा महीना कौन सा होता है, एक। तो यहाँ पे देखो एक, दो और तीन कहाँ पे था, तो तीन हमने देखा था यहीं पे था ना कहीं पे, हम्म, तो तीन यहाँ पे था ज्येष्ठ, ठीक है। और चार ऐसे ऐसे करके चार पाँच, देखो चार आषाढ़, ठीक है, पाँच श्रावण। तो ऐसे मतलब क्या है इस Hindi में नाम, तो Hindi में नाम होता है मतलब चैत्र, वैशाख, ज्येष्ठ, आषाढ़, सावन, श्रावण, भाद्रपद या भाद्रपद या उसको भाद्रपद ही बोलते हैं, छह को भाद्रपद ही बोलते हैं। छठवां महीना क्या होता है, भाद्रपद होता है। सातवां महीना क्या होता है, आश्विन या कुआर भी बोलते हैं उसको, देखिए यहाँ पे है आश्विन, ठीक है। तो इस तरीके से उसने ट्वेल्व मंथ के नाम लिए Hindi में, और क्या लिए, नाइन, मतलब डायरेक्शन के नाम, अल, जो अलग अलग डायरेक्शन है उनके नाम। लेकिन यहाँ पे चार सिर्फ डायरेक्शन नहीं बताए हैं, कितने डायरेक्शन बताए हैं मैं आपको बताती हूँ, ठीक है। अभी मैं आपको पहले ये पढ़ा देती हूँ, फिर आपको समझाती हूँ सारे मंथ के नाम और क्या क्या है वो सब। सो यहाँ पे क्या हुआ, वर्ष इंजन बन गया। यहाँ पे देखो वर्ष क्या बन गया, इंजन बन गया। सभी बच्चे उल्टे क्रम में अपना क्रमांक और नाम बोलते हुए इंजन के पीछे जुड़ते गए। जैसे जैसे उसने सबका नाम दिया, जैसे इसने क्या था, ये सपोज़ कि कौन सा नंबर था, तो मान लीजिए कि ये पहला नंबर था, तो ये कहाँ से हुआ, तो चैत्र से स्टार्ट हुआ। ऐसे ऐसे करके सारे बच्चे जैसे जैसे उनको क्रमांक दिया वन टू थ्री करके, जिसको जिसको जो नंबर दिया वो वैसे वैसे जुड़ते गए। बाद में छः बच्चे और जुड़ गए, बाद में छः बच्चे और जुड़ गए। इस तरह शुरू हो गया छुक छुक गाड़ी का खेल। तो छह बच्चे और जो जुड़े वो कौन से थे, वो थे ऋतुएं। मतलब छह ऋतु होते हैं, सीज़न कितने होते हैं, छह होते हैं। वो कौन कौन से होते हैं, Hindi में छह ऋतुएं हम देखेंगे, ठीक है। वैसे मेनली तो हम देखते हैं तो तो थ्री होते हैं, हम बोलते हैं कि विंटर, समर सीज़न और क्या रेनी सीज़न। लेकिन अगर आप Hindi में देखोगे ना तो आपको छः ऋतुएं मिलेंगी, छः आपको क्या मिलेंगे, ऋतुओं के नाम। देखो यहाँ पे लिखना पड़ेगा आपको, छः ऋतुओं के नाम लिखना पड़ेगा, तो मैं अभी बाद में बाद में आपको बताती हूँ लास्ट में। तो छह बच्चे और जुड़ गए जो कि वो कौन थे, ऋतुएं थीं, छह ऋतुएं। इस तरह शुरू हो गया छुक छुक गाड़ी का खेल। तुम सब भी छुक छुक गाड़ी का खेल खेलो, यह खेल गर्मी, वर्षा, सर्दी हर मौसम में खेल सकते हो, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पे आपको क्या दिया गया है, सप्ताह के नाम आपको लिखने हैं किस तरीके से, रविवार, सोमवार, मंगलवार, बुधवार, बृहस्पतिवार या गुरुवार, ठीक है, शुक्रवार, शनिवार, फिर रविवार आ जाता है। महीनों के नाम आपको लिखना है, ऋतुओं के नाम लिखना है। एक से लेके पच्चीस तक गिनती अंकों में लिखनी है, एक से पच्चीस तक की गिनती अंकों में। देखो यहाँ पे किस तरीके से, यहाँ पे देखो, यहाँ पे तो आपको आ, कैसे लिखा हुआ है, एक दो तीन, ये सब आपको Hindi में लिखा हुआ है। अंक में कैसे लिखोगे तो आप तो इस तरीके से एक रहता है, ऐसे एक रहता है, दो तीन चार पाँच छः सात आठ, इस तरीके से नौ भी होता है इस तरीके से, और एक तो नौ ऐसे भी होता है, एक मिनट, इस तरीके से एक नौ होता है और आप ऐसे भी लिख सकते हो नौ और दस, फिर इस तरीके से ग्यारह, फिर तो आपको आ ही जाएगा। तो इस तरीके से एक दो तीन चार। अब मैं आपको बताती हूँ कि जो इस तरीके से उसने ऐसे ऐसे नाम दिए हैं, तो ट्वेल्व मंथ के नाम, और उसने यहाँ पे जो यहाँ पे ट्वेल्व मंथ और जितने भी डायरेक्शन है सबको एक में मिक्स कर दिया ना, मैं आपको अलग अलग करके बताती हूँ, जस्ट मिनट। सी यहाँ पे देखिए क्या है यहाँ पे, तो पहला मंथ क्या है यहाँ पे, चैत्र, दूसरा वैशाख, तीसरा ज्येष्ठ, आषाढ़, श्रावण, भाद्रपद, आश्विन या इसे कुआर भी बोलते हैं, कार्तिक, मार्गशीर्ष। क्या बोलते हैं इसको, मार्गशीर्ष, कार्तिक और मार्गशीर्ष, मार्गशीर्ष। दसवां क्या है, पौष, ग्यारहवां माघ और लास्ट वाला ट्वेल्थ वाला फाल्गुन। अगर हम इसे जनवरी फरवरी में देखें तो क्या आता है, जन जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, ऐसे आता है, ठीक है। और ये तो हुए किसके नाम? Name of months, month month के नेम आए, ठीक है। चैत्र, वैशाख, ज्येष्ठ, आषाढ़, श्रावण, भाद्रपद, आश्विन, कार्तिक, मार्गशीर्ष, पौष, माघ, फाल्गुन। अब हम बात करते हैं डायरेक्शन की बात, ठीक है। देखिए ये पूरा डायरेक्शन का नाम है। वहाँ पे हमने देखा था क्या क्या था, इंद्रधनुष था, आकाश था। तो मेन कौन कौन से होते हैं अगर हम देखें मेन, तो मेन तो हमें पता है पूर्व, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण, मतलब east west, east west, north, यहाँ पे साउथ। और उसका जो हमें पता है जो यहाँ पे सब डायरेक्शन भी होता है, ठीक है, सब डायरेक्शन भी होता है। तो वो कैसे होता है, इस तरीके से दोनों के बीच, तभी तो हम बोलते हैं ना कि नॉर्थ ईस्ट, जैसे कि ये नॉर्थ ईस्ट को हम क्या बोलेंगे यहाँ पे, ईशान। नॉर्थ ईस्ट को यहाँ पे क्या बोल रहे हैं, ईशान। नॉर्थ वेस्ट को क्या बोलेंगे, वायव्य। हमने देखा था वहाँ पे था लेसन में ये सब। और यहाँ पे साउथ वेस्ट को क्या बोलेंगे, नैऋत्य, और साउथ ईस्ट को क्या बोलेंगे, आग्नेय, ठीक है। तो इस तरीके से देखो इस इसके आ, आपने पढ़ा होगा फोर्थ स्टैंडर्ड में डायरेक्शन, सब डायरेक्शन, किसमें आपने पढ़ा था, ईवीएस में देखा था आपने, ठीक है, ईवीएस वन में तो आपने पढ़ा था फोर्थ स्टैंडर्ड में। तो यहाँ पे हिंदी में आपको दिखाया गया है, तो कैसे है, पूर्व, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण, और यहाँ पे ईशान, वायव्य, नैऋत्य, आग्नेय, ठीक है। और क्या होता है, सिर्फ इतनी ही दिशाएं नहीं है, हिंदी में और भी दिशाएं हैं, वो कौन कौन सी हैं वो देखते हैं। ऊपर को क्या बोलते हैं हम, जैसे चार तो इस तरीके से दिशाएं हो गई, तो ऊपर भी तो है, ये तो सिर्फ सब डायरेक्शन हुआ, आगे पीछे और ऊपर नीचे भी, मतलब कि ऊपर, ऊपर क्या है, आकाश है, तो आकाश भी हम लेते हैं, आकाश। नीचे क्या है, तो धरती, धरती है, ठीक है, धरती है यहाँ पे, ओके। और क्या है यहाँ पे, और क्या अलग दिया हुआ, इंद्रधनुष, इंद्रधनुष के भी, इंद्रधनुष को भी यहाँ पे लिया गया है। और क्या यहाँ पे अलग है, बादल, इसको भी लिया गया है। तो कितने हो गए, अगर आप सारे डायरेक्शन देखो तो ट्वेल्व तो मंथ के नेम हो गए, पच्चीस होने चाहिए ना, तो ट्वेल्व यहाँ पे देखो पच्चीस पूरा हुआ है, ठीक है, पूरा पच्चीस यहाँ पे सारे डायरेक्शन सब डायरेक्शन को मिला के ये सारे डायरेक्शन सब डायरेक्शन है। और उसमें हमने देखा मंथ के नेम। अब यहाँ पे क्या बोला गया था लास्ट में कि उसमें से छः बच्चे और जुड़ गए बाद में, तो छः बच्चे वो कौन कौन से थे, तो देखिए वसंत, ग्रीष्म, वर्षा, शरद, हेमंत, शिशिर, ये क्या है, ऋतुएं, ऋतुओं के नाम हैं, मतलब सीजन्स नेम है ये, सीज़न अलग अलग जो सीज़न होते हैं, ऋतुएं होती हैं, वो उनका नाम है। वसंत कब आता है, चैत्र से वैशाख, ठीक है, वैदिक मधु और माधव मतलब मार्च से अप्रैल अगर आप देखोगे तो।
Hindi में चैत्र से वैशाख और मार्च से अप्रैल तक। ग्रीष्म कब आता है? ज्येष्ठ आषाढ़, ज्येष्ठ से आषाढ़ तक, मतलब मई से जून तक। वर्षा कब से कब तक रहता है? श्रावण से भाद्रपद अगर Hindi में देखें, और जो हम इंग्लिश में देखते हैं वो क्या? जुलाई से सितंबर, सितंबर तक। शरद ऋतु आप देखें तो अश्विन से कार्तिक, ठीक है, और अगर आप इंग्लिश मंथ से देखें तो अक्टूबर से नवंबर तक होता है। हेमंत आप देखोगे तो मार्गशीर्ष से पौष और दिसंबर से पंद्रह जनवरी तक क्या होता है? हेमंत होता है। शिशिर ये क्या होता है? ठंडी का मौसम जो होता है ये कब होता है? माघ से फाल्गुन तक, और अगर इंग्लिश में देखें तो सोलह से जनवरी से लेके सोलह जनवरी से लेके फरवरी तक होता है, ठीक है। तो ये हो गए हमारे पूरे, वहाँ वहीं हमारे क्या हो गए थे? पच्चीस हो गए थे। पच्चीस यहाँ पे ट्वेल्थ ये, और ट्वेल्थ से लेके ये थर्टीन, फोर्टीन, फिफ्टीन, सिक्सटीन, इस तरीके से कितने हो गए? पच्चीस हो गए थे हमारे। पच्चीस जो बच्चे थे हो गए थे लास्ट में, लेकिन वहाँ पे उसने बोला था कि बाद में छः बच्चे और जुड़े और इस तरीके से उनकी छुक छुक गाड़ी चल पड़ी। तो छः बच्चे कौन है? यही हैं छः बच्चे, ठीक है। तो ये सब आप लिख लेना, और आपको जो दिया गया है लिखने के लिए वो भी आप ज़रूर यहाँ पे कर लेना, यहाँ पे आपको दिया गया है, ठीक है। सो बाकी का जो चैप्टर है आगे का नेक्स्ट लेसन जो है वो हम देखेंगे नेक्स्ट चैप्टर में, ओके, नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे उसका। नेक्स्ट वीडियो क्या है देखती हूँ। ओके, ये रहा हमारा next video, next chapter, not next video. तो इसके बाद हम देखेंगे यहाँ पे ज्ञानी, ये क्या है वो हम देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। कोई भी डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हैं। और आपको ये लेसन कैसा लगा, ये जो पूरा हमने इसके थ्रू क्या क्या सीखा, तो आपको कैसा लगा वो भी आप बताना। और कोई भी डाउट हो तो ज़रूर कमेंट सेक्शन में पूछ लेना, ओके। सब्सक्राइब कर देना चैनल आप, और बेल आइकॉन प्रेस कर देना ताकि जब भी मैं न्यू वीडियो डालूँ तो आपको नोटिफिकेशन आ जाए उस वीडियो का।